फैक्टरी के परखचे उड़ा दिये पहले हैलिकॉप्टर से कमांडो उतारे फैक्टरी के गाड को माड डाला एरानी अफसर उठा ले गए उसके बाद मिसाइल से फैक्टरी को तहसनेस कर दिया अब इस्राइल चुप है और इरान बदली की आग में जल रहा दुनिया भर के एक्सपर्ट्स इस बात की आशंका जता रहें कि जिस तरह से अपने दो अफसरों के मारे जाने पर इरान ने इस्राइल पर तीन सो ड्रोन और मिसाइल से अप्रेल में हमला किया था इरान इस बार ऐसा कुछ कर सकता है खामनेई की सुरक्षा दिवार भर भरा कर गिरी इसरेल ने उड़ा दी इरान की मिसाइल फैक्टरी पहाड की खोव में आईडी एफ का सबसे बड़ा आप्रेशन इरान का स्लिपर सेल भी देखकर रह गया दंक इसरेल इरान जंग पुरे जोरों पर है इसरेली डिफेंस फोस हमास के लड़ाकों को चुन चुन कर मार रही है एक जग़ बरसा बारूद धूए में तबदील हो तब तक दूसरी जग़ धमाके से गाजा ही लूटता है 11 महीनों से हमास लड़ाकों की तलाश में इसरेल सिर्फ गाजा पर ही हमले नहीं कर रहा है तहराद, लिबनान, यमन, सिर्या को भी टारगेट कर रहा है और हमास लड़ाकों की तलाश में कतर, काहिरा, संयुक्त अरब अमिराद से लेकर लंदा तक मुसाद के एजेंट फूल आउन एक्टिव हैं आप देख चुके हैं कि कैसे हमास चिफ इसमाईल हानिया को मुसाद ने इरान के घर में घुस कर मारा, मकसर सिर्फ हानिया की हत्या नहीं था समर्थन कर रहे इरान को चेताउनी थी इसराइल क्लियर कर चुका है कि हमास के खात्मे की राह में जो भी आएगा अपनी मौद का जिम्मेदार खुद होगा अब ताजा हमला सिर्या पर देखिए सिर्या के मसफ शेत्र में मौझूद साइन्टिफिक रिसर्च सेंटर पर इसरैली डिफेंस फोस पहले एयर स्ट्राइक करती है यह इसलिए क्योंकि सिर्याई सेना यहां अपने अतिरिक्त सैनी को को नहीं भेज सके फिर ग्राउंड ऑपरेशन के लिए इसरैली कमांडो हेलिकॉप्टर से उतरते ही कमांडो सेंटर के गार्ड को मारते ही यहां मौझूद दो चार इरानी अफसरों को उठा ले जाते ही सेंटर के यंत्रों और दस्तावेजों को भी अफसरों के साथ ले जाते ही इसके बाद मिसाइल आटाइक से सेंटर को निस्तों नाभूत कर दे दे ही एक्सियोस के मताबिक 2018 में हिजबुला और सीरिया के साथ मिलकर ये अंडरग्राउड फैक्ट्री बनाई गई इरान ने पहाड के अंदर इस फैसलिटी को बनाया ताकि इसरेली एयर स्ट्राइक से बचा जा सके मिसाइल फैक्ट्री को लिबनाद सीमा के खरी बनाया गया था ताकि हिजबुला को आसानी से हथियार पहुँचाया जा सके सिरियाई टीवी ने इस हमले का पूरा ग्राफिकल वीडियो बनाया है ये एक केमिकल लिसर्स सेंटर है जिसका इस्तेमाल इरान और सिरिया तोनों मिलकर करते हैं इस इलाके में अक्सर सिरियाई सरकार के अधिकारियों और इरानी रिवॉलोशनरी गार्ट के अफसरों की मीटिंग होती है माना जा रहा है कि जिन इरानी अफसरों को इस्रेली फोस्त ने अगवा किया है वो अलग-अलग चीज़ों के एक्सपर्ट है सिरिया के मसेफ और हमा इलाके में इरान समर्थी तातंकी समूहों के लोग रहते ही ये हमला 9 सितंबर का है इस हमले से मसेफ और हमा इलाके के 10 बिल्डिंग ब्लॉक्स पुरी तरह से खत्म हो गए मिसाइल फैक्टरी पर अचानक हमले से सिरियाई गाट्स हैरान रहे कहा जा रहा है कि मसेफ और हमा का ये रिसर्च सेंटर असल में डोन्स और रॉकेट बनाने के काम आते थी इस्रेली सेना की ओर से की गई रेड पिछले कुछ वर्षों में इरान और सिरिया के खलाफ पहला ग्राउड ऑपरेशन है इस फैक्टरी की तबाही इरान सिरिया समित हिजबुला के लिए बड़ा जटका है क्योंकि यहां मिडियम रिंज की 60 मिसाईले बनाई जाती है रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि आपरेशन को लेकर इस्रेली सरकार चुप है क्योंकि इस्रेल नहीं चाहता कि वो कुछ ऐसा कहे जिसे एरान या सिरिया भड़क जाए इस्रेल के इस उपरेशन में 15 मिलिटरी साइट्स को चार्गेट बराया गया जिसमें 18 लोग मारे गये हैं और 37 लोग जखमी हुए हैं 7 अक्टूबर 2030 जब हमास ने इस्रेल में घुसकर 1200 लोगों का खतल कर दिया और 251 लोगों को बंधक बना लिया उसके बाद इस्रेल की ओर से ये अब तक के सबसे सहसिक मेशन में से एक है इस मेशन में इस्रेल ने अपनी और आने वाली मिसालों की सप्लाई लाइट भी काट दी रिपोर्ट के मताबक सिरिया में इस्रेल ने जहां रेट की वो एक अंडरगराउड मिसाल कार खाना है इसरेल ने इसे नश्ट कर दिया, अमेरिका और इसरेल के दावे के मताबिक ये मिसाइल फैक्टरी इरान ने बनाई थी इरान के विदेश मंत्राले ने हमले की निंदा की है, रिपोर्ट के मताबिक इसरेल वाई उसेना की विश्ट इकाई शाल डैंग ने एर स्ट्राइक और रेट को अंजाम दिया, यह उपरेशन बहुत सम्वेदन शील था, ऐसे में बाइडन प्रशासन को पहले ही इसकी सूच अमेरिका ने इस ओपरेशन पर कोई आपती ने भी चताई, इसरेल ने कई एर स्ट्राइक के जरिये पहले भी इरानी मिसाइल फैक्ट्रियों को तबाह किया है, सिरिया के मेडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इसरेल ने जहां हमला किया है, वहां इरान और स जिरिया मिलकर केमिकल हत्यार बनाते थी क्या होते हैं केमिकल हत्यार Organization for the Prohibition of Chemical Weapons यानि OPCW के मताबिक केमिकल हत्यार इतने घातक होते हैं कि ये पल भर में हजारों लोगों को मौत की नीन सुला सकते हैं और साथ ही उन्हें अलग अलग बिमारियों के प्रभाव से तिल तिल कर मरने को मजबूर कर सकते ही 2023 में केमिकल वेपन के वाच डॉग यानि OPCW ने घोश्रा की थी कि अमेरिका आखरी देश था जिसके पास ये हत्यार मौजूद थे और इन्हें निश्ट किया जा चुका है 1997 के केमिकल वेपन कन्वेंशन के मताविक इसमे श्रामिल सभी देशों को सितंबर 2023 के आखर तक सभी केमिकल हत्यारों को निश्ट करना था इरान के सेंटर पर इसरेल के हमले के बाद ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या एरान बैन के बावजूद केमिकल हत्यारों का प्रोडक्शन कर रहा है यहां आपको कुछ सबसे खतरनाख केमिकल हत्यार के बारे में जरूर जाना चाहिए नर्व एजेंट सबसे घातक केमिकल हत्यार छोटी से डूस पल भर में जान ले सकती है चोकिंग एजेंट दम घोटने वाला केमिकल हत्यार ब्लड एजेंट ब्लड सेल पर हमला करते हैं दम घोट देते हैं ब्लिस्टिंग एजेंट शरीर पर फफोले हो जाते हैं व्यक्ति अंधा हो जाता है जान भी जा सकती है रॉइट कंट्रोल एजेंट आंग, मूम, सकिन फेफडे में जलन पैदा करते हीं सेरिया की केमिकल फैक्टरी पर इस्रेली हमले की जानकारी अगर अमेरिका को थी और उसने इसे च्छिपाया तो अब इरान के पास कोई तरक नहीं है के वो केमिकल हन्थ्यार बनानी की बात कबूल करें और इस्रेल के खिलाब हमला बोलते वैसे इस साल सेरिया में मौझूद इरान के समर्थन वाले आतंकी समोह पर इस्रेल ने 43 एयर स्ट्राइक किये हैं सिरिया में इस से पहले इसरेल ने 1 अपरेल 2024 को तमिश्क में हमला किया था इस हमले में इरानी रिवलोशनेरी गार्ड के 7 सदस से और 6 सिरियाई नागरिक मारे गए थे इसरेल ने इस हमले में खुद के हाथ होने की बात से इनकार किया लेकिन इरान ने इस्रेयल पर हमला कर दिया तीन सो जोन और मिसाइले दाग दी इस्रेयल दुनिया के उन देशों में से है जो किसी भी खत्रे को आने से पहले ही खत्व कर देता है इसके लिए उसे चाहे किसी देश के अंदर अपनी सेना ही को न भेजनी पड़े इस्रेयल युद भले ही हमास के खिलाफ लड़ रहा है लेकिन ये समझना बहुत जरूरी है कि 11 महिनों की लड़ाई में अपने से किसी भी स्तर पर तुलना के खाबिल नहीं समझने वाले हमास का सफाया क्यों नहीं कर पाया है इसका जवाब पूरी दुनिया चांती है और वो ये है कि इस्रेयल के हर दुश्मन को इरान का समर्थन हासिल है इरान ये सालों से करता रहा है इरान मान कर शटता है कि इस्रेयल का अस्तित्व अर्बों की जवीन पर खड़ा हुआ यहूदियों की घुसपैट है यानि इसरेल का समूलनाश इरान का मकसद है इसके लिए वो यमन के होथी वी द्रोहियों को समर्थन करता है लिबनान के हिजबुला का भी समर्थन करता है यही हल सिरिया का है इरान सिरिया में उसके साथ है जो अमेरिका का विरोथी है इसरेल का है